तुम कौन होते हो मुझे जज करने वाले कि मैंने ऐसे कपड़े पहने वैसे कपड़े पहने? कपड़े पहनने से कोई खराब हो जाता है क्या? खराब होता है कपड़े पहनने से। कपड़े से ही तो पता चलेगा भाई साहब। तुम नंगा तुम नंगा आ जाओ पहन के, तुम अपना पूरा पीछे का पीठ दिखाओ, पूरा जांग दिखाओ, आगे ऐसे करके बैठो, इधर से सब दिख रहा है, और तुम बोलो कि कपड़ों से आप हमें जज नहीं कर सकते।
क्या सोच है?
किस चीज से हम तुमको जज करें बताओ? रात में जब तुम मेरे साथ बगल में बैठ के होटल में संग में रात बिताओगी तब हम तुमको जज करेंगे। आदमी औरत को लाता किस लिए है? अपने उपभोग के लिए। अगर आप बहुत सुंदर हो और किसी अमीर ने देखा और आपको और उसका आप पे क्रश आ गया, वो आपको खरीद रहा है, आपको समझ में नहीं आ रहा, उसने आपका टैलेंट देखकर थोड़ी खरीदा है, चेहरा देखकर खरीदा है। पता नहीं, मैं अगर बंद कमरे में कोई मेरे से बोलता ना, मैं पीटता पहले उसको। अगर बोलता ना कपड़ों से हमारी सोच आगे बढ़ गई है, इस सब चीज़ पे ध्यान नहीं देना चाहिए, आदमी चांद पे चला गया, अकेला मिल जाए हमको, पहले हम पीटते उसको, इसके बाद समझाते, सुनो बे, कोई सोच वोच आगे नहीं बढ़ी है, बस वो उसकी बहन नहीं।
हम्म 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 हम्म।
आमिर खान की पत्नी फिल्म में काम करती है, शाहरुख खान की पत्नी काम करती है, अक्षय कुमार की पत्नी काम करती है, विराट कोहली की पत्नी काम कर रही है। क्यों क्यों?
सबने छोड़ दिया।
लड़कियां, स्त्रियां पुरुषों से कई गुना अच्छी है, क्योंकि कभी भी ऐसी खबर नहीं आती कि किसी स्त्री ने किसी पुरुष को पकड़ के बलात्कार किया है, नहीं आती है।
जो आज के डेट में ट्रेंड बदला है, सोशल मीडिया हावी हुआ है, लोग उससे जो अपने आप को अपग्रेड कर रहे हैं और इसका सीधा सीधा असर जो है लड़कियों पे पड़ा है। बहुत सारी लड़कियों को देखने को मिल रहा है कि वो अब पढ़ाई छोड़ करके रील्स बना रही हैं, उधर मॉडर्न की तरफ आ रही है, प्यार मोहब्बत ये सब चीज़ें अब बहुत ज़्यादा, और उसमें भी जो सच्चाई है वो बताने की आवश्यकता नहीं है। इन सब चीज़ों पे आप क्या, क्योंकि आप एक युवा हैं और इन सब चीज़ों पे आप क्या विचार रखते हैं?
मुझे बस इतना पता है कि लड़कियां बर्बाद हो रही हैं पूरी तरह से। लड़के बर्बाद हो रहे हैं नहीं हो रहे छोड़ दीजिए, पर लड़कियां बर्बाद हो रही हैं और उनको कोई बचा नहीं सकता बर्बाद होने से।
हम्म।
और दिक्कत यह है कि लड़कियों को क्या लगता है, एक चीज समझिए कि उनको लगता है आज़ादी के नाम पे कपड़े उतर,
हम्म। आज़ादी के नाम पे कपड़े उतार।
सिर्फ उनको यही लगता है कि आप उनको गली में छुट्टा छोड़ दीजिए, पांच लड़कियों के साथ मिल के करें, ये उसको आज़ादी समझ रही है।
हम्म।
अब उस चीज से आपको बाहर निकलना पड़ेगा। छोटे कपड़े पहनना ये आज़ादी नहीं है। और लड़कियां अभी भी फाइट इसी चीज के लिए कर रही हैं कि तुम, लड़कियों का मेन फाइट यही है अभी भी कि तुम कौन होते हो मुझे जज करने वाले कि मैंने ऐसे कपड़े पहने वैसे कपड़े पहने।
और इसको हाँ।
कपड़े पहनने से कोई खराब हो जाता है क्या? खराब होता है कपड़े पहनने से। मैं ऐसे बैठा हूं, ठीक है, ये कुर्ता है, कुर्ता पैजामा वाला कुर्ता, और इसके नीचे जीन्स, और आपने मुझे देखते ही बोला कि आपने नेता टाइप का पहना है, बोला कि नहीं बोला?
हम्म। हम्म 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 हम्म
अगर मैं फटा हुआ जीन्स ढेर सारा पहन के आता, टोपी बाल रंगा के आता, आपके दिमाग में क्या जाता? ईमानदारी से बताइए।
गलत हुआ।
लफुआ नहीं, डांसर वांसर टाइप का दिमाग में जाता, अच्छे वर्ड में अगर बात करें तो।
डांसर, हाँ डांसर, हाँ हाँ। हम्म हम्म।
मैं और कपड़ा कुछ अलग तरह का, एकदम आपके जैसा ब्लेजर वगैरह पहन के आता, आपके दिमाग में कपड़ों से लोग डिसाइड करते हैं। सबसे पहले आप जैसे दिखेंगे लोग आपके बारे में वैसा ही सोचेंगे। और जो लड़की कहती है कि कपड़े नेचर नहीं डिसाइड करती, तुम खुद को धोखा दे रही हो। कपड़े से ही तो पता चलेगा भाई साहब। तुम नंगा तुम नंगा आ जाओ पहन के, तुम अपना पूरा पीछे का पीठ दिखाओ, पूरा जांग दिखाओ, आगे ऐसे करके बैठो, इधर से सब दिख रहा है और तुम बोलो कि कपड़ों से आप हमें जज नहीं कर सकते।
क्या सोच है?
किस चीज से हम तुमको जज करें बताओ? रात में जब तुम मेरे साथ बगल में बैठ के होटल में संग में रात बिताओगी तब हम तुमको जज करेंगे। तुम दिखी और आदमी उसी समय जज कर ले, उसी समय जज कर लेता है। और दिक्कत यह है कि लड़कियों की अभी भी सोच कहाँ अटकी है, हमें कपड़े पहनने की आजादी दो, हमें गाली देने की आजादी दो। तुमको फाइट करना है तो फाइट करो पढ़ाई के लिए, फाइट करो कि हमें जूडो कराटा सीखना है,
हरियाणा में देखिए वहाँ की लड़कियाँ खासकर
फाइट करो कि हमें क्या, अरे अभी तू समझो तो क्या कर रही हो और किस चीज के लिए फाइट करना है। दिक्कत यह है कि लड़कियां फाइट ही गलत चीज के लिए कर रही हैं। और आप सोचिए कि क्या लड़के कपड़ों के लिए फाइट कर रहे हैं? नहीं कर रहे, लड़के बहुत आगे निकल गए।
नहीं।
ये कोई नहीं कहता कि एवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था, प्रथम पुरुष नहीं पूछा जाता, सिर्फ व्यक्ति, और चढ़ा कौन था?
हम्म व्यक्ति।
व्यक्ति ही चढ़ा था, आपने बता दिया। लेकिन एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? महिला चढ़ गई तो उसने तो एक अलग करामात कर दिया। तुमको उसी समय बराबर हो जाना चाहिए था। बराबर होने में बहुत, और ये हमें तो लग भी नहीं रहा कि लड़कियां बराबर हो पाई।
लेकिन ठीक है, ड्रेसिंग है, ड्रेसिंग अगर है तो मान लीजिए कि अगर वो कह भी रही है कि मेरी आज़ादी है, तो इसमें लड़कों को क्या विरोध है? आपको दिक्कत क्या है एक्चुअली? आपको क्या दिक्कत?
हाँ, नहीं, हमें पर्सनली दिक्कत नहीं है। अब इस चीज को समझिए, अगर इस समाज को लड़कियां चलाती, इस समाज को चला कौन रहा है ज्यादातर?
पुरुष, हाँ।
हाँ, कुछ ऐसी बातें होती हैं कि मैं बोलूं यहाँ बैठ के तो सामने बैठे लोग ताली बजाएंगे, और कुछ बातें ऐसी होती है कि मैं बोलूं तो लोग ताली नहीं बजाएंगे, आपस में कानाफूसी करेंगे, साला इसने बोल क्या दिया।
हम्म
मैं वही चीज बोल रहा हूँ, कानाफूसी करो, आप मेरे बात पे ताली मत बजाओ, आप मेरे बातों को सोचो कि मैं क्या क्या रहा हूँ, मैं क्या कह रहा हूँ, ये आप सोचो, मत ताली बजाओ आप मेरी बातों पे। जो आपने कहा कि लड़कियों के कपड़े पहनने से क्या प्रॉब्लम है, आपने ये कहा, मुझे कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, तुम नंगा घूम लो, मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
मुझे दिक्कत इस बात से है कि तुम अभी भी जेन्युइन मुद्दों के लिए फाइट नहीं कर रही, ज्यादातर लड़कियां। आप फाइट कर रहे हो अभी भी कपड़े पहनने के लिए, लड़ने के लिए, सुट्टा पीने के लिए, दारू पीने के लिए, पब में जाके लड़कों के बीच में डांस कर, और उसको आप आज़ादी समझ रहे हो, जो कि गलत।
वो इसी को आज़ादी समझ रहे हैं।
आप एजुकेशन को आज़ादी समझो, आप वहां पे पढ़ लो, वहां पे आप वो चीज़ कर लो। और जो लड़कियां उस चीज़ को अपना आज़ादी समझ रही हैं, वो किसी अमीर घर के लड़के की पत्नी बन जाती।
और वो आदमी औरत को लाता किस लिए है? अपने उपभोग के लिए। अगर आप बहुत सुंदर हो और किसी अमीर ने देखा और आपको और उसका आप पे क्रश आ गया, वो आपको खरीद रहा है, आपको समझ में नहीं आ रहा, उसने आपका टैलेंट देख कर थोड़ी खरीदा है, चेहरा देख कर खरीदा है, चेहरा देख के आपको पसंद किया है। तो इस चीज से पहले लड़कियों को बाहर निकलना पड़ेगा। सामने वाला मुझे क्यों क्यों जज करेगा, क्यों पसंद कर रहा है, इस चीज को समझना पड़ेगा। अगर खूबसूरती की वजह से पसंद कर रहा है तो तुम उसके लिए एक उपभोग की वस्तु हो, और किसी टैलेंट की वजह से पसंद कर रहा है तो तुम उसके काम की लायक हो। और इसीलिए पुरुष हमेशा काम के लायक होते हैं, क्योंकि लड़कियां पुरुषों को क्यों पसंद करती हैं?
पैसों के लिए, धन के लिए, सफलता देखकर।
उनकी उनकी सफलता।
हाँ,
तो जब आपने खुद ही जवाब दे दिया तो पुरुष काम के लायक होते हैं। और जो लड़कियां, जिन लड़कियों ने कुछ हासिल किया है, कुछ बेहतर किया है, वो लड़कियां भी काम के लायक हैं। लड़कियों ने बहुत कुछ कुछ अचीव किया है, लेकिन अभी बहुत कुछ अचीव करना बाकी
बाकी है। खास करके बिहार की लड़कियों की बात करें तो।
हाँ, और बिहार मैं तो वही बोला, वो लड़कियां ज़्यादातर बर्बाद हो रही हैं। मतलब आठ आठ साल, दस साल, बारह साल की लड़कियां रील्स पे अपना वक्त दे रही हैं। उनको नहीं पता आप रील्स पे वक्त दो पर वो आपका फुल टाइम जॉब नहीं हो सकता। और जॉब भी होगा तो तुम क्या करके पैसे कमाओगी? बदन दिखा के। और बदन कब दिखाना पड़ता है? एक होता है आर्ट और एक होता है your body. ठीक है, अगर मेरे अंदर कला है तो मैं अपनी बातों से आपको रिझाऊंगा, मैं ऑडियंस को अपनी बातों से प्रभावित करूंगा।
हम्म।
लेकिन अगर मुझे लगेगा कि मेरी बातों में वो क्वालिटी नहीं है तो उसके लिए मुझे दो तीन चीज़ें सुधार करनी पड़ेगी, अपना ड्रेसिंग सेंस, अपनी बॉडी, यह दोनों चीज, मतलब हर चीज़ में सुधार करना पड़ेगा कि कुछ लोग मेरी बातों से अट्रैक्ट हो जाए, कुछ लोग मेरी बॉडी से अट्रैक्ट हो जाए और कुछ लोग मेरे फैशन से अट्रैक्ट हो जाए।
मतलब ये कह सकते हैं कम्युनिकेशन इतनी अच्छी हो कि लोग उससे भी प्रभावित हो, बॉडी लैंग्वेज हमारा इतना अच्छा हो कि उससे भी लोग प्रभावित हो, और ये फैशन का।
हाँ, तो अब जैसे फिल्मों में ही हो रहा है, पहले आर्ट दिखाया जाता है, पर आर्ट नहीं चलता तो फिर बदन दिखाया जाता है, चाहे वो भोजपुरी इंडस्ट्री हो या बॉलीवुड इंडस्ट्री। और लड़कियां समझ नहीं रही कि अभी भी तुमको उपभोग की वस्तु बना के समाज में पेश किया जाए और तुम पेश हो रही हो। लड़की विरोध ही नहीं कर रही भाई साहब ये लोग,
हम्म, उस चीज़ का फाइट नहीं है, फाइट नहीं।
उस चीज पे फाइट नहीं है। आप इनको बोल दो पवन सिंह के साथ एक गाना करना है और उसमें ये गाना हो कुछ कि तो हर कमर बड़ा मस्त लगे, इस तरह का धुन हो, नाइन्टी परसेंट लड़कियां तैयार हो जाएंगी ये सोच के कि पवन सिंह के साथ मौका मिल रहा है। नाइन्टी परसेंट लड़कियां तैयार हो जाएंगी कि पवन सिंह के साथ हमें मौका मिलने जा रहा है। किस बात के लिए मौका मिल रहा है ये नहीं देखेंगे, तो हर कमर के लिए तुमको मौका मिल रहा है, इसलिए नहीं क्योंकि तुम बेहतर डांस करती हो, इसलिए नहीं क्योंकि तुम्हारा आर्ट बेहतर है, तुम्हारा कुछ और बेहतर है और उस चीज के लिए तुम्हें मौका दिया जा रहा है।
तो मैं लड़कियों को उस जगह पे देखना चाहता हूं जब वो विरोध करना सीख जाए, और जिस दिन लड़कियां विरोध करना सीख गई उस दिन वो आगे बढ़ जाएंगी। अभी तो ये यूज हो रही हैं, क्या आगे बढ़ जाएंगी?
ये लगता है कि अभी ये जो चीज़ें जिस तरीके से सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस कर रहा है, तो लोग इससे अच्छी चीज़ों को कम और गलत चीज़ों को ज़्यादा अडॉप्ट कर रहे हैं और कहीं ना कहीं उसका भी ये नतीजा है। अंत में एक और चीज़ लेते हैं, जो लड़कियां खास करके बाहर से आती हैं, गांव से निकल के आती हैं, शहरों में जैसे ही आती हैं, तो यहाँ की जो चकाचौंध है उससे प्रभावित होकर के भी कुछ गलत कदम उठाती हैं और उसका कई बार ऐसा भी खबर आता है कि उनका गलत इस्तेमाल हो गया और ये खबरें बनती हैं बाद में, लेकिन तब बनती है जब उनके हाथ से मौका निकल चुका रहता है। उसके बावजूद भी ये खबर जब दिखती है तो बाकी लोग इससे सीख नहीं लेते हैं। तो ऐसी लड़कियों को आप क्या संदेश देना चाहते हैं जो हाल फिलहाल गांव से निकल के शहर की तरफ आती है और पढ़ने के उद्देश्य से आती है और फिर दूसरे चीज़ों में अट्रैक्ट हो जाती हैं?
देखिए, सबसे पहले दो तीन चीज़ें हैं, ठीक है, मेरे दिमाग में बहुत कुछ चल रहा है, लड़कियों पे आपने बोला तो दो तीन चीज़ें।
हम्म। हम्म।
एक, एक गली है और उस गली में चोर डाकू रहते हैं बहुत सारे, और मेरे पास एक आईफोन है, गले में सोने की सिकड़ी है, और मैं उस गली से गुजर रहा हूँ और मैं आईफोन दिखाते हुए जाऊँ और सिकड़ी दिखाते हुए जाऊँ, चूतिया कौन है
हम्म। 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 <laughs> जो दिखा रहे हैं।
जो दिखा रहा है?
हाँ।
जो खड़ा है वो नहीं, जो दिखा रहा है वो है, समझ रहा है?
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और मैं बोलूं कि उन गुंडों को अपनी सोच बदलनी चाहिए, कौन है, किसका खसका है? आप वही कर रही हो, आप बोल रही हो कि तुम्हारी सोच ठीक होनी चाहिए, समझ रहा है? खैर ये बहुत छोटी सी बात है कपड़ों वाली, पर है नहीं छोटी बात, चलिए पर मान लेते हैं कि बहुत छोटी बात है, हमारा समाज बहुत आगे बढ़ चुका है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हालांकि समाज सच में आगे नहीं बढ़ा है भाई साहब,
हम्म।
पता नहीं, मैं अगर बंद कमरे में कोई मेरे से बोलता ना, मैं पीटता पहले उसको।
हम्म।
अगर बोलता ना कि कपड़ों से हमारी सोच आगे बढ़ गई है, इस सब चीज़ पे ध्यान नहीं देना चाहिए, आदमी चांद पे चला गया, अकेला मिल जाए हमको, पहले हम पीटते उसको, इसके बाद समझाते, सुनो बे कोई सोच वोच आगे नहीं बढ़ी है, बस वो उसकी बहन नहीं, इसलिए तुम्हारी सोच आगे बढ़ी है, तुम्हारी अपनी बेटी नहीं है इसलिए तुम्हारी सोच आगे बढ़ी है।
हम्म।
और अगर तुम्हारी अपनी और बहन, अपनी बहन या बेटी है तो पैसे कमाने के चक्कर में तुम इतने ज्यादा गिर चुके हो कि तुम्हें फर्क ही नहीं पड़ता कि वो क्या कर रही है या क्या सोच रही है। क्योंकि सबसे ज्यादा आज भी मोबाइल पे क्या बिकता है? अश्लील चीजें, नग्नता।
चीजें बिल्कुल।
अभी भी फिल्में किस चीज पे सबसे ज्यादा चल या बिक रही हैं?
अश्लीलता पे ही।
सबसे ज्यादा, चाहे वो एनिमल फिल्म, कोई भी फिल्म, मैक्सिमम।
कोई हम्म।
कहाँ हमारी सोच आगे बढ़ी? अगर इतनी सोच आगे बढ़ती तो फिल्मों में कपड़े उतारने से वो फिल्म हिट तो नहीं होती, या उस तरह का डिमांड ही नहीं होता। अरे भाई तो सर कहाँ सोच आगे बढ़ा है?
ऑडियंस भी उसी तरीके से
सबसे ज्यादा हम बेच वही रहे हैं, सबसे ज्यादा खरीदार उसी चीज के हैं, तो सोच कहाँ आगे बढ़ी है?
वही रहे। हाँ।
आप बताइए हमें।
एक देखिए, फिल्मों की मैं बार बार इसलिए बात करता हूँ क्योंकि मैं एक, एक तो फिल्में बहुत ज़्यादा देखता हूँ, दूसरा मैं इंस्पायर बहुत ज़्यादा होता हूँ, और तीसरा मुझे अच्छा लगता है और मुझे लगता है कि समाज वास्तव में फिल्म समाज का एक दर्पण है, इसलिए मैं उसकी बात ज़्यादा करता हूँ।
हम्म। बिल्कुल।
ये चीज़ है, फिल्मों में अभी भी क्या दिखाया जा रहा है, क्या बताया जा रहा है और लोग क्या देख रहे हैं, इस चीज़ को समझना पड़ेगा ना। ऐसे कह देने से कैसे मान लेंगे सोच आगे बढ़ गई है। आमिर खान की पत्नी फिल्म में काम करती है, शाहरुख खान की पत्नी काम करती है, अक्षय कुमार की पत्नी काम करती है, विराट कोहली की पत्नी काम कर रही है, क्यों क्यों?
सबने छोड़ दिया कि उनको लग रहा है कि वहाँ पे <laughs> गंदगी है और वो खुद जान रहे हैं, इसलिए मतलब पहले भले की है लेकिन जिसके साथ गए उस, उसने समझाया कि भाई बहुत गलत है इसलिए मत करो।
कहाँ तो फिर सोच कहाँ आगे बढ़ी है सर? मतलब किसी और के साथ करने में मजा आ रहा है तो वहां पे आप ज्ञान बैठ के आप हमें दे रहे हैं,
<laughs> अपने और जब अपना जाना हो रहा है तो वहाँ पे आप कह रहे हैं
आपकी सोच आगे बढ़ गई है, और जब अपना मौका मिल रहा है तो कैसे?
हाँ, मत करो।
कोई सोच सोच आगे नहीं बढ़ी है, अपने टैलेंट पे काम करना पड़ेगा। ये सब चीज़ें बकवास हैं, कोई मतलब और कोई वैल्यू
स्किल बहुत ज़रूरी है और जो जब तक आपकी स्किल जो है, आपका जो अपना टैलेंट है वो निखर के सामने नहीं आएगा तब तक आप उसी तरीके से उसी नज़रिए से आप लोगों के नज़र में देखे जाओगे और उसी हिसाब से लोग आपको जज करेंगे और उसी हिसाब से आपको लोग इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर आपके पास टैलेंट है तो लोग निश्चित तौर पे टैलेंट के साथ जुड़ेंगे और टैलेंट का इस्तेमाल करेंगे। तो टैलेंट का इस्तेमाल होना और किसी शरीर का इस्तेमाल होना दोनों में बिल्कुल अलग अलग। और मुझे लगता है कि जो आप बात कह रहे थे उस बात का सार यही था। तो खैर बहुत अच्छा लगा और मुझे लगता है कि जो बात आपने कही इसमें कुछ ना कुछ कुछ ज़्यादा आप इस पे सीरियस हो चुके हैं लड़कियों पे।
नहीं। मैं सीरियस नहीं हूँ, मतलब कुछ चीज़ों को मैं समझ रहा हूँ, ठीक है।
हम्म।
उन चीज़ों को मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैंने फील किया है, और मुझे यही समझ में आता है कि आप लोग आगे बढ़ने के चक्कर में कोई और रास्ता अख्तियार कर रहे हो जो गलत है। प्लीज़ समझो अपने आप को, अपने टैलेंट को, अपनी काबिलियत को। अगर एक लड़का पैसा कमा सकता है सही वे में, तो आप भी लड़कियों के सही वे में पैसा कमा सकती हो।
आ सकते बिल्कुल।
और आप लड़की हैं, आपके नो का मतलब लड़के समझते हैं नो ही होता है, तो ये चीज़ है। पर एक चीज़ इसका विरोधाभास अगर मेरी अपनी बातों में कहीं है, मैं बोलूँ समय है,
हम्म। हम्म, बिल्कुल। हाँ हाँ बिल्कुल।
अगर मेरी अपनी बातों में विरोधाभास ये है कि लड़कियां इतनी गलत होके भी लड़कियां बहुत सही हैं, जो उनकी कमियां हैं मैंने उस पर बात की। लड़कियां, स्त्रियां पुरुषों से कई गुना अच्छी हैं, क्योंकि कभी भी ऐसी खबर नहीं आती कि किसी स्त्री ने किसी पुरुष को पकड़ के बलात्कार किया है, नहीं आती है। और अगर आई भी होंगी तो वो उंगली पे गिन ली जाएंगी कि एक साल में कितनी खबर आई। लेकिन पुरुषों ने कितनी लड़कियों का बलात्कार किया वो आप नहीं काउंट कर, उसके लिए आंकड़ा देखना पड़ेगा। कभी भी लड़कियां जबरदस्ती नहीं करती, पुरुष हमेशा जबरदस्ती ही करते हैं, पुरुष शोषण करते, लड़कियां कभी शोषण नहीं करती।
अगर जो लड़की गंदी होगी, कैरेक्टरलेस होगी, वो आपको हिंट देगी, शोषण नहीं करेगी। पर पुरुष हिंट नहीं देते। मजबूत पुरुष हमेशा कमजोर स्त्री का शोषण करता है। तो लड़कियों पे वो मैंने बातें कही तो पुरुषों पे भी ये कहना जरूरी है। और पुरुषों को हमेशा शुरू से सिखाया गया है कि वो आपका हक है, इसलिए पुरुषों ने उसको किया। हमेशा रेप पुरुषों ने ही किया, महिलाओं ने नहीं किया। हमेशा इस मामले में गलती पुरुषों की ही रही, स्त्रियों की कभी नहीं रही। सड़क पे बारह बजे आप चल रहे हो, गाड़ी से जा रहे हो, आप चार दोस्त बैठे हो और एक लड़की उसी सड़क से गुजर रही है, उसने हाफ स्कर्ट पहना है, नहीं पहना है, फूल पहना है, पूरा जींस साड़ी ही पहनी है, ऑटोमेटिक आपका शीशा नीचे होने ही लगता है। अचानक से आप कुछ ना कुछ बोलने ही लग जाते हो। लड़कियां कभी लड़कों पे कमेंट नहीं करती, वो चार ग्रुप में भी हो तो भी नहीं करती। किसी ने कर दिया वो अलग चीज़ है सर,
एक आध मुद्दा है जो कभी हो सकता है। हाँ,
पर हमेशा लड़कों ने पुरुष लड़कियों को, पुरुषों ने स्त्रियों को तंग किया है, उन्हें शोषित किया है और लड़कियों और महिलाओं को ये सब बर्दाश्त करना। इसीलिए आज महिलाओं को आज़ादी मिली है। तो स्प्रिंग की तरह वो दबा के रखा गया तो अचानक से अगर छूटने का मौका मिला तो यूं छूट रहा है, ये रीज़न है। पर इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आपको समझना,
मुझे लगता है कि इन सब चीज़ों के लिए ही शिक्षित होना ज़रूरी है,
समझदार होना जरूरी है, समाज को समझना जरूरी है। शिक्षा एक दूसरा चीज़ है। बहुत शिक्षित शिक्षित लोगों ने बहुत अच्छे से, शिक्षा का इन सब चीज़ों से कोई लेना देना नहीं।
समझदार होना ज़रूरी है।
समझदार होना जरूरी है, समाज को समझना और अपने अंदर इंसानियत होना जरूरी है। इस देश को सबसे ज़्यादा किसी ने लूटा है तो एजुकेटेड लोगों ने लूटा है। जब जब ये बात आती, एजुकेटेड होना सिर्फ और सिर्फ अपने हक को समझने के लिए ज़रूरी है और कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे मेरी हर बात में विरोधाभास दिख जाएगा। एजुकेट इस बिहार को, इस समाज को, इस सिस्टम को किसी ने बर्बाद किया है तो एजुकेटेड लोगों ने किया है। अनपढ़ आदमी कैसे बर्बाद कर देगा? जो पढ़ा है, लिखा है, समझा है, वो बर्बाद करता है। उसको पता
फिर तो लोग आपके ऊपर भी कह सकते हैं ना कि आप भी तो पढ़े लिखे हैं।
हाँ मैं बता दूंगा उस पर भी। आप उस पर बताया जा सकता है कि उस सामने वाले को पता है कि बर्बाद किया कैसे जा सकता है, उसने बर्बाद किया।
हम्म।
और जहां तक से मेरी बात है कि मैं पढ़ा लिखा हूं, मैं बर्बाद मैंने किया या कर सकता हूं, मैं अनपढ़ों से ज्यादा बर्बाद कर सकता हूं। You are right. एक अनपढ़ है जो गांव में गाय या भैंस चरा रहा है या नहर पे बैठ के रामायण देख कुछ भी कर रहा है, उससे ज्यादा मेरे पास कैपेबिलिटी है लोगों को मूर्ख बनाने की। सच है, क्योंकि मेरे पास माइक और कैमरा है, मैं जो चाहूँ वो बोल सकता हूँ, लोग सुनेंगे, लोग इंस्पायर होंगे, मेरे पास ज्यादा मौका है।
क्योंकि पढ़े, हाँ। हाँ, हाँ।
जो मुझसे बड़ा है उसके पास और ज्यादा मौका है। अब ये हमको डिसाइड करना है कि लोगों को मूर्ख बनाना है कि नहीं बनाना है, किस टॉपिक पे कितना मूर्ख। और ये तो होता ही है, बड़ी बात कौन सी है किसी भी चीज। एक और बात मैं नेताओं के लिए बोलना चाहता हूँ। लोग कहते हैं नेताओं का पढ़ा लिखा जरूर, पढ़ना जरूरी है, नहीं जरूरी।
नेताओं का पढ़ना
नहीं भाई साहब, पढ़ाई से क्या लेना देना हमको नहीं समझ में आता है। पढ़ाई से क्या लेना देना है इस चीज का? इस देश को या सिस्टम को चला कौन रहा है?
तो फिर
ब्यूरोक्रेट्स, वो चला रहा है।
ब्यूरोक्रेट से हम्म।
नेता तो दूसरा चीज है भाई, वो पब्लिक को डील करती है। सबसे ज्यादा पढ़े लिखे कौन है? ब्यूरोक्रेट्स।
ब्यूरोक्रेट बिल्कुल वही।
तो बर्बाद कौन कर रहा है? उनको बताना चाहिए ना। नहीं तो तू आईएएस का जब भी इंटरव्यू होता है, ऐसे ऐसे सामाजिक मुद्दों पे सवाल पूछा जाता है कि वो जवाब देते हैं तो ऐसा लगता है कि ये देश का कल्याण कर देंगे, और सबसे पहले बैठ के देश को बर्बाद ये कर रहे हैं। जितना नियम कानून सब तो इसी जगह से सजेशन और पास होता है ना सर।
बिल्कुल।
तो पढ़ कहाँ इसमें पढ़ाई, पढ़ाई वाले लोगों ने तो बर्बाद किया अच्छे से। पढ़ना सिर्फ इसलिए जरूरी है कि आप अपना हक जान सके। आप नेता बने हैं, आप पढ़े लिखे होंगे तो देश को आबाद कर देंगे। नहीं, एक ब्यूरोक्रेट्स जब आपको गलत सलाह देगा तो आप उस चीज को समझेंगे, आप उससे सवाल पूछ सकेंगे।
विरोध।
आप पढ़े लिखे होंगे, एक वकील आपको मूर्ख बनाएगा तो आप उससे सवाल पूछ सकेंगे। आप पढ़े लिखे होंगे, एसपी आपको मूर्ख बनाने की कोशिश करेगा। पढ़ने, पढ़ना लिखना सिर्फ इसलिए जरूरी है, पहला कमाई, वो तो आप कमाएंगे पढ़ेंगे तभी, और दूसरा आप अपना हक और हुकूक के लिए लड़ सकते, सिर्फ इसलिए जरूरी है। बाकी पढ़ाई लिखाई वालों का भी वही हाल है।
खैर बहुत सारी बातें आपने आ, मतलब अपना जो एक मन का जो आपका विचार है वो आपने रखा, और निश्चित तौर पे मैं आपके बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसमें मैं सहमति कैमरे पे कह रहा हूँ कि है, और मेरे भी मन में वैसी चीज़ें चलती है। और जो बातें आपने कही है मुझे उम्मीद है कि जो लोग इसको देखेंगे उससे अगर उनको अच्छा लगेगा तो प्रभावित होकर बदलाव करना चाहते हैं तो करेंगे, और अगर नहीं भी करना चाहते हैं जो उनके विचार है वो कमेंट बॉक्स में आकर अपने जो हाँ
मैं, मैं बता रहा हूँ, लोगों को अच्छा बुरा नहीं लगता है। इस समाज में जितने लोग हैं हर आदमी कुछ ना कुछ पहले से एक सोच के रखा है।
सोच कर
आप उसके मन की बात कहते हैं तो अच्छा लगता है, उसके अगेंस्ट जाते हैं तो उसको बुरा लगता है। अच्छा लगने के लिए मरना पड़ता है। मर जाएंगे तो वो बातें अच्छी लगेंगी, जिंदा है तो बातें अच्छी नहीं लगेंगी, उसका विरोध होगा, उस पर लोग लड़ेंगे। पर ठीक है, उसमें भी उसका भी अपना एक अलग मजा।
अपना अलग। तो बहुत सारी बातें आपने कही, अपनी जर्नी के बारे में बताया, पत्रकारिता के बारे में बताया, जो चीज़ें बीच में आपने घटा घटनाक्रम जो हुआ था अट्ठाईस दिन वाला या फिर बाकी ये सब चीज़ें, और महिलाओं पे भी खुल के बात की, शिक्षकों पे भी आपने खुल के बात की, और अंतोगत्वा नेताओं पे भी आपने खुल के बात की, बिहार की मजदूरी पे भी खुद खुल के बात की। तो मुझे लगता है कि ये जो Podcast है या जो इंटरव्यू है निश्चित तौर पे जो देखेंगे उनके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना कीमती समय हमें दिया, हमारे मंच पे आए, इसके लिए हम आपको फिर से शुक्रिया अदा
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपकी स्टोरी पे आपने बुलाया, इनवाइट किया, अपनी बात कहने का समय दिया, मौका दिया पूरा, और स्टोरी से ज़्यादा अलग-अलग मुद्दों पे बात किया। Thank you.
बिल्कुल, thank you so.